हेलो दोस्तों, आज का विषय है सिंधुकालीन चित्रकला। दोस्तों, आज की क्लास उन मित्रों के लिए अति महत्वपूर्ण होने वाली है जो UP tgt pgt art एवं केवीएस आर्ट की तैयारी कर रहे हैं। हमारे द्वारा अति संभावित प्रश्नों का संकलन किया गया है। तो चलिए एक एक प्रश्नों का विश्लेषण करते हुए आगे बढ़ेंगे। इससे पहले आप सभी मित्रों से निवेदन करना चाहेंगे कि वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिएगा और एक बार वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलते हैं प्रश्नों के क्रम में बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक हमारा भैया कह रहा है कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति की जो मुहर है, ठीक है, पशुपति अर्थात भोलेनाथ की, शंकर जी की, ठीक है, उस उस मुहर पर या जो मुहर मिलती है उस मुहर पर पशुपति योग मुद्रा पर है और उनके चारों तरफ क्या है, चार पशु हैं। क्या है, चार पशु पशु हैं और वह पशु कौन कौन से हैं पूछा जा रहा है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए में कहा जा रहा है चीता, हाथी, गैंडा, भैंसा। क्या कहा जा रहा है, चीता, हाथी, गैंडा तथा भैंसा। ऑप्शन बी में कहा जा रहा है भैया हाथी, शेर, घोड़ा तथा भैंसा। ठीक है, ऑप्शन सी में कहा जा रहा है भैंसा, घोड़ा, सांड तथा हाथी। ठीक, ऑप्शन डी में कहा जा रहा है शेर, हाथी, घोड़ा तथा भैंसा। ठीक है मित्रों, तो देखिए मोहनजोदड़ो से जो प्राप्त पशुपतिनाथ की जो मूर्ति है उसके बाएं तरफ भैया, बाएं तरफ, ठीक है, जो मूर्ति हमें प्राप्त हुई है पशुपतिनाथ की, ठीक है, उसके बाएं तरफ क्या है, गैंडा तथा भैंसा का चित्र है। किसका है, गैंडा तथा भैंसा का चित्र है। एवं दाईं तरफ क्या है, हाथी तथा व्याघ्र का चित्र है। ठीक है, दाएं तरफ क्या है, हाथी तथा व्याघ्र का चित्र है। इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। और बीच में दो हिरन है, बीच में क्या है, दो हिरन है, बीच में दो हिरन है, ठीक है, जिन्हें पशुपति शिव माना गया है। क्या माना गया है, जिन्हें पशुपति शिव माना गया है। समझ में आई बात। बाईं तरफ क्या है, बाईं तरफ दो मूर्तियां हैं, किनकी, गैंडा व भैंसा की, तथा दाईं ओर हाथी एवं व्याघ्र की हैं। और बीच में क्या है, बीच में दो हिरन हैं जिन्हें पशुपति शिव माना गया है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो भैया क्या होगा, चीता, हाथी, गैंडा तथा भैंसा। चीता, हाथी, गैंडा तथा भैंसा, यानी ऑप्शन ए इसका एकदम राइट होगा। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त सेलखड़ी पत्थर से निर्मित पुजारी की प्रतिमा किस संग्रहालय में है? भैया मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो सेलखड़ी पत्थर है, क्या है भैया, सेलखड़ी पत्थर से निर्मित पुजारी की प्रतिमा किस संग्रहालय में है? दोस्तों मोहनजोदड़ो से जो हमें सेलखड़ी पत्थर की क्या प्राप्त हुई है, पुजारी की प्रतिमा, वो किस संग्रहालय में है पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है राष्ट्रीय संग्रहालय कराची, ऑप्शन बी राष्ट्रीय संग्रहालय या भारतीय राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, राष्ट्रीय संग्रहालय मुंबई एवं राजस्थान। ठीक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन है भैया वो है राष्ट्रीय संग्रहालय कराची। ठीक है, यह जो है पाकिस्तान का एक शहर है कराची, ठीक है, वहीं पर है आपकी पुजारी की प्रतिमा, जो किससे निर्मित है? सेल खड़ी पत्थर से निर्मित है और मोहनजोदड़ो से प्राप्त है। कहाँ पर है भैया? राष्ट्रीय संग्रहालय कराची, यानी पाकिस्तान के एक शहर है कराची, वहीं पर है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है भैया, दुसाला ओढ़े योगी की सर्वश्रेष्ठ पत्थर से निर्मित मूर्ति कहाँ से प्राप्त है? दोस्तों एक एक प्रश्नों का संकलन हमने परीक्षा की दृष्टिकोण से किया है, जो कि अति महत्वपूर्ण है। ठीक है, और हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि वीडियो को लंबा जरूर हो जाएगा, लेकिन इसको अंत तक देखने का प्रयास करिएगा दोस्तों, क्योंकि यह परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्रम में। दुसाला ओढ़े योगी की, दुसाला ओढ़े, यहाँ पर योगी होना चाहिए, बात एक ही है, जोगी या योगी। दुसाला ओढ़े योगी की सर्वश्रेष्ठ पत्थर से निर्मित मूर्ति, सर्वश्रेष्ठ पत्थर से निर्मित मूर्ति कहाँ से प्राप्त है? ठीक है दोस्तों, option number A Lothal, option number B Kalibangan, option number C Mohenjodaro, option number D Chanhudaro. मित्रों इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा मोहनजोदड़ो। ठीक है, दुसाला ओढ़े योगी की, दुसाला ओढ़े योगी की सर्वश्रेष्ठ पत्थर से निर्मित मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त है। ठीक है मित्रों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न जो है हमारा कहता है, पशु आकृति युक्त मोहरें, पशु आकृति युक्त मोहरें कहाँ से प्राप्त हुई हैं? Option number A Mohenjodaro, option number B Dholavira, option number C Harappa, option number D Lothal. ठीक है, पशु आकृति युक्त मोहरें कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ए मोहनजोदड़ो। ठीक है दोस्तों, पशु आकृति युक्त मोहरें कहाँ से प्राप्त हुई हैं? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा कहता है, मोहनजोदड़ो से केवल मिट्टी की मूर्ति मिली है, क्वेश्चन मार्क लगा है, ये नहीं होना चाहिए, या तो फिर ऐसा होना चाहिए मोहनजोदड़ो से केवल यानी कितनी मिट्टी की मूर्ति मिली है। ठीक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो क्या होगा, देखते हैं ऑप्शन क्या कहता है। ऑप्शन कहता है एक, दो, तीन तथा चार। ठीक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो तीन होगा। क्या होगा? तीन होगा। मोहनजोदड़ो से केवल तीन मिट्टी की मूर्तियां मिली हैं। ठीक है, अगले प्रश्न के क्रम में चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों? अगला प्रश्न कहता है, मोहनजोदड़ो की खोज का श्रेय किसे है? किसे भैया? दयाराम साहनी को, कि राखलदास बनर्जी को, कि आर डी बनर्जी को, कि श्री कनिंघम को? बताइए, मोहनजोदड़ो की खोज का श्रेय किसे है? बताइए मित्रों, मोहनजोदड़ो की खोज का श्रेय किसे है? तो मोहनजोदड़ो की खोज का श्रेय है राखलदास बनर्जी को। किसे है? राखलदास बनर्जी को। राखलदास बनर्जी ने 1922 में, कब? 1922 में, ठीक है, राखलदास बनर्जी ने 1922 में की किसकी खोज? मोहनजोदड़ो की खोज की है। और यह शहर लगभग कितने हेक्टेयर में है? तो लगभग 200 हेक्टेयर में फैला हुआ है। ठीक, 200 हेक्टेयर।
ठीक मित्रों, 200 हेक्टेयर में। ठीक है, राखल दास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खोज की तथा यह शहर लगभग 200 हेक्टेयर में फैला हुआ है। मित्रों चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न यह है कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त नृतक धड़ किससे निर्मित था? मोहनजोदड़ो से प्राप्त नृतक धड़ किससे निर्मित था? ऑप्शन नंबर ए तांबा, ऑप्शन नंबर बी पीतल, ऑप्शन नंबर सी टेराकोटा, ऑप्शन नंबर डी कांस्य। भैया मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो नृतक धड़ था वो किससे निर्मित था? तो वह निर्मित है किससे? टेराकोटा से। ठीक है, किससे निर्मित है? टेराकोटा से निर्मित था। तथा मोहनजोदड़ो, देखिए अब मोहनजोदड़ो जो है हमारा किस भाषा का शब्द है, एक प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो मोहनजोदड़ो हमारा सिंधी भाषा का शब्द है भैया। ठीक है, किस भाषा का शब्द है? सिंधी भाषा का शब्द है, सिंधी भाषा का शब्द है मित्रों। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिएगा। मोहनजोदड़ो सिंधी भाषा का शब्द है। ठीक है, जिसका अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला। क्या होता है? मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। ठीक है मित्रों, नोट कर लीजिएगा। मोहनजोदड़ो सिंधी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मृतकों का टीला। और मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो नृतक धड़ है वो किससे निर्मित है? वह टेराकोटा से निर्मित था। ठीक है मित्रों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है हड़प्पा टीले की खोज का श्रेय किसे है? हड़प्पा टीले की खोज का श्रेय किसे? Option A Shri Cunningham, option B Shri Dayaram Sahni, option C Shri R D Banerjee, option D आपका राखलदास बनर्जी। भैया हड़प्पा टीले, हड़प्पा का एक नाम और है जिसे हम हरियूपिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हरियूपिया, हरियूपिया, हरियूपिया। नोट कर लीजिएगा भैया, हरियूपिया। ठीक है, हड़प्पा का एक नाम और है हरियूपिया। और हड़प्पा टीले की खोज का श्रेय किसे जाता है? तो यह खोज का श्रेय भैया जाता है श्री कनिंघम को। ठीक है, किसे जाता है? श्री कनिंघम को जाता है। श्री कनिंघम ने हड़प्पा टीले की खोज कब की थी? तो वो की थी भैया 1878 में की थी। कब की थी? 1878 में। इसको भी नोट कर लीजिएगा। कनिंघम ने कब की थी हड़प्पा टीले की खोज? 1878 में की थी। ठीक है, अब दूसरा जो ऑप्शन भैया दिया है श्री दयाराम साहनी। ठीक है, तो दया, दयाराम साहनी के निरीक्षण में, दयाराम साहनी के निरीक्षण में टीले की खुदाई कब की गई थी? 1921 में की गई थी। कब की गई थी? 1921 में की गई थी भैया। ठीक है, खोज का श्रेय किसे है? खोज का श्रेय है श्री कनिंघम को। लेकिन जो खुदाई का इनके निरीक्षण में टीले की खुदाई का की गई थी किनके? श्री दयाराम साहनी के। ठीक है भैया, और जो आर डी बनर्जी हैं इन्होंने क्या करवाया था कि 1922 में उत्खनन कार्य शुरू करवाया था। कब करवाया था? 1922 ईस्वी में उत्खनन कार्य क्या करवाया था? शुरू करवाया था। ठीक है मित्रों, देखिए फिर से एक बार देख लीजिएगा। में वैज्ञानिक आधार पर श्री दयाराम साहनी के निरीक्षण में टीले की खुदाई 1921 में करवाई गई थी तथा R D Banerjee, R D Banerjee की अध्यक्षता में 1922 ईस्वी में क्या करवाया गया था? उत्खनन कार्य प्रारंभ करवाया गया था। ठीक है, समझ गए आप। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है मित्रों, लोथल की खोज किसने की थी? लोथल की खोज किसने की थी? देखिए ऑप्शन ए कह रहा है S R Roy, option B S R Bisht, option C B B Lal और ऑप्शन डी क्या है, एक मिनट, ऑप्शन डी कह रहा है, option C B B Lal, option D B K B K Thapar. ठीक है मित्रों, इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह क्या होगा? देखिए लोथल की खोज मित्रों हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुई थी। किसकी खोज? लोथल की खोज। ठीक है, और किसके द्वारा की गई थी? तो एस आर राय द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी मित्रों? S R Roy, S R Roy द्वारा की गई थी। ठीक है मित्रों, किसके द्वारा की गई थी? एस आर राय द्वारा उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में की गई थी। और इसका उत्खनन कार्य भैया जो कराया गया था वह हुआ था 1955 से 60 में। कब हुआ था? 1955 से 60 में। ठीक, यह इसके बीच में 1955 से 1960 के बीच में करवाया गया था। ठीक है मित्रों, कब हुआ था उत्खनन कार्य? उन्नीस सौ चौवन में एस आर राय द्वारा करवाया गया था। ठीक है, ओ सॉरी, इसकी खोज कब हुई थी? खोज हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। किसके द्वारा की गई थी? एस आर राय द्वारा की गई थी। और उत्खनन कार्य कब हुआ था? 1955 में शुरू हुआ था और 1960 तक चला था, यानी 1955 से 1960 के बीच हुआ था। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा कहता है, शतरंज के बोर्ड के नमूने कहाँ से प्राप्त होते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। शतरंज के बोर्ड के नमूने कहाँ से प्राप्त होते हैं? ऑप्शन ए कह रहा है कालीबंगा, ऑप्शन बी कह रहा है लोथल, ऑप्शन सी कह रहा है चन्हूदड़ो, ऑप्शन डी कह रहा है धौलावीरा से। ठीक है, शतरंज के बोर्ड के नमूने हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं भैया? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है लोथल। ठीक है, लोथल से प्राप्त होते हैं। शतरंज के बोर्ड के नमूने कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो शतरंज के बोर्ड के नमूने हमें लोथल से प्राप्त होते हैं। ठीक है, इसी के साथ एक प्रश्न और जोड़ लेते हैं। लोथल से हमें तांबे का हंस भी प्राप्त होता है। क्या होता है? तांबे का हंस। इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तांबे का हंस। ठीक है, तांबे का क्या प्राप्त होता है? हंस। ठीक है, कहाँ से प्राप्त होता है? लोथल से प्राप्त होता है मित्रों। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, तांबे का हंस हमें प्राप्त होता है कहाँ से? लोथल से। ठीक है मित्रों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों? अगला प्रश्न कहता है, अलंकृत ईंटों का प्रयोग कहाँ किया गया है? ऑप्शन ए कालीबंगन में, ऑप्शन बी चन्हुदड़ों में, ऑप्शन सी लोथल में, ऑप्शन डी धौलावीरा में। यह प्रश्न बहुत ही बार पूछा गया प्रश्न है। अलंकृत ईंटों का, अलंकृत ईंटों का प्रयोग कहाँ किया गया है भैया? ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह होगा कालीबंगन में। ठीक है, कालीबंगन में अलंकृत ईंटों का प्रयोग किया गया है। ठीक है, और वक, और अगर एक, एक प्रश्न और पूछा लिया जाता है कि वक्राकार ईंटें कहाँ से प्राप्त होती हैं? क्या वक्राकार ईंटें कहाँ से प्राप्त होती हैं? ठीक है, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है। वक्राकार ठीक है, ईंटें, इसको नोट कर लीजिएगा। वक्राकार ईंटें कहाँ से प्राप्त हैं? वक्राकार ईंटें कहाँ से प्राप्त हैं? वक्राकार ईंटें कहाँ से प्राप्त हैं? तो भैया यह प्राप्त है आपकी चन्हूदड़ों से। कहाँ से प्राप्त है? चन्हूदड़ों से, ठीक है, चन्हूदड़ों से। ध्यान दीजिएगा, वक्राकार ईंटें आपकी प्राप्त हैं चन्हूदड़ों से। तथा अलंकृत ईंटों का प्रयोग कहाँ किया गया है मकान भवन निर्माण में? तो कालीबंगन में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? कालीबंगन में किया गया है। और वक्राकार ईंटें कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो वो चन्हूदड़ों से प्राप्त हुई हैं। ध्यान दीजिएगा मित्रों, ठीक है। एक और इसमें बनता है, एक मिनट, बेलनाकार तंदूर कहाँ से प्राप्त होता है? बेलनाकार तंदूर कहाँ से प्राप्त होता है? इसको भी नोट कर लीजिएगा। बेलनाकार, बेलनाकार तंदूर। हमने कहा था कि वीडियो जरूर थोड़ा सा लंबा होगा, लेकिन हम एक प्रश्न, हर एक प्रश्न का विश्लेषण करते हुए चलेंगे और एक प्रश्न के साथ चार पांच प्रश्नों को जोड़ करके चलेंगे मित्रों, ठीक है। सो ध्यान दीजिएगा और वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिएगा मित्रों, ठीक है। और चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब जरूर करिएगा मित्रों, अपने दोस्तों तक शेयर भी करिएगा, ठीक है, ताकि उनका भी भला हो सके और आपका भी और हमारा भी, ठीक है मित्रों। अलंकृत ईंटों का प्रयोग कहाँ किया गया है? ये आपका हो गया कालीबंगन। और वक्राकार ईंटें चन्हूदड़ों में, और बेलनाकार जो तंदूर है मित्रों, बेलनाकार तंदूर, बेलनाकार तंदूर, ठीक है, इसको भी नोट करिएगा। बेलनाकार तंदूर कहाँ से प्राप्त होता है? तो यह भी आपका कहाँ से प्राप्त होता है? कालीबंगन से प्राप्त होता है, ठीक है। अलंकृत ईंटें, बेलनाकार तंदूर कालीबंगन से, और चन्हूदड़ों से वक्राकार ईंटें प्राप्त होती है, ठीक है मित्रों। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न कह रहा है कालीबंगा की खुदाई किसके निर्देशन में की गई थी? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है बीबी लाल तथा बी के Thapar, option number B Dayaram Sahni, option number C sir John Marshall, option number D Alexander Cunningham. Kalibangan की खुदाई किसके निर्देशन में की गई थी? बीबी लाल तथा B K Thapar, Dayaram Sahni, sir John Marshall, Alexander Cunningham. तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा भैया? इसका राइट ऑप्शन होगा बीबी लाल तथा बी के थापड़। क्या होगा? बीबी लाल तथा B K Thapar, option number A एकदम राइट होगा, ठीक है। कालीबंगा की खुदाई बीबी लाल तथा बी के थापड़ के निर्देशन में हुई थी। लेकिन मित्रों कालीबंगा की खोज किसने की थी, ये भी तो पता होना चाहिए। कालीबंगा की खोज किसने की थी, ठीक है, कालीबंगा की खोज किसने की थी? तो भैया उन्नीस सौ तिरपन में, कब? उन्नीस सौ तिरपन में किसके द्वारा की गई? अमलानंद घोष द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? अमलानंद घोष, अमलानंद घोष, ठीक मित्रों, अमलानंद घोष द्वारा की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। और खुदाई किसके निर्देशन में हुई थी? तो बीबी लाल तथा बी के थापड़ के निर्देशन में हुई थी मित्रों, ठीक है। और ये कालीबंगा है कहाँ पे? तो कालीबंगा का जो लोकेशन है वो राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है, ठीक है। राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला है और कहाँ पर है? तो एक नदी है घग्गर नदी, उसी के बाएं तट पर स्थित है, ठीक है मित्रों, घग्गर नदी के बाएं तट पर स्थित है। कहाँ पर है? राजस्थान आपका राज्य है, एक मिनट, राजस्थान में, राजस्थान राज्य है, हनुमानगढ़ जिला है, हनुमान सॉरी हनुमान हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ जिला तथा कौन सी नदी है? घग्गर नदी के तट पर। ठीक है मित्रों, कौन सी नदी है? घग्गर। कौन सी नदी है? घग्गर, आपका ग है, घग्गर नदी, इसके तट पर। ठीक है मित्रों, घग्गर नदी के तट पर है। ठीक है, कालीबंगा की खुदाई का निर्देशन किसके द्वारा कराया गया था? बीबी लाल तथा बी के थापड़ के निर्देशन में हुआ था। तथा इसकी खोज किसने की थी? अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की गई थी। इसका लोकेशन कहाँ है? तो ये राजस्थान के हनुमान हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के बाएं तट पर। ठीक है, बाएं तट पर, बाएं, ठीक है, बाएं तट पर, घग्गर नदी के बाएं तट पर। ठीक है मित्रों, किधर है? घग्गर नदी के बाएं तट पर। नोट कर लीजिएगा, घग्गर नदी के बाएं तट पर स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों? अगला प्रश्न कहता है, सैंधव काल की सबसे बड़ी उपलब्धि एक जुते हुए खेत की प्राप्ति कहाँ से हुई है? ठीक है मित्रों, एक जुते हुए खेत की प्राप्ति कहाँ से हुई है? सैंधव काल की सबसे बड़ी उपलब्धि है एक जुते हुए खेत की प्राप्ति। ऑप्शन ए कह रहा है लोथल से, ऑप्शन बी चन्हुदड़ो से। देखिए ऑप्शन सी क्या कहता है? ऑप्शन सी कहता है कालीबंगा से और ऑप्शन डी कहता है धौलावीरा से। ठीक है, तो जूते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, जूते हुए खेत का साक्ष्य आपका ऑप्शन जो राइट होगा इसका वो होगा कालीबंगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम सही होगा। जूते हुए खेत का साक्ष्य कालीबंगा से मिलता है। ठीक है मित्रों, ठीक है, जूते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? कालीबंगा से मिलता है। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा कहता है, मिट्टी के बर्तन या मिट्टी के पात्र पर पंचतंत्र में उल्लिखित धूर्त लोमड़ी, पंचतंत्र में लिखित धूर्त लोमड़ी का अंकन कहाँ से प्राप्त है? ठीक है, मिट्टी के बर्तन, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। मिट्टी के बर्तन या मिट्टी के पात्र पर पंचतंत्र में उल्लिखित, पंचतंत्र कहानी संग्रह में लिखित धूर्त लोमड़ी का अंकन कहाँ से प्राप्त है भैया? ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन है लोथल से, कालीबंगा से, धोलावीरा से, हड़प्पा से। ठीक है, तो कहाँ से प्राप्त है मित्रों? तो पंचतंत्र में लिखित धूर्त लोमड़ी का अंकन हमें लोथल से प्राप्त है। कहाँ से प्राप्त है? लोथल से। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ए होगा, यानी लोथल होगा। ठीक है मित्रों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है, सिंधु घाटी में जडहार की खोज किस स्थल पर हुई थी? जडहार, जडहार को जहाँ समझते हैं मनके से निर्मित हार, क्या कहेंगे इसको? मनके से निर्मित हार। ठीक है, जडहार या इसी को कहा जाता है मनके से निर्मित हार, मनके से निर्मित, मनके से निर्मित। नोट कर लीजिएगा इसको, मनके से निर्मित हार, ठीक, जेड हार या इसी को मनके से निर्मित हार कहा जाता है। की खोज किस स्थल पर हुई थी? की खोज किस स्थल पर हुई थी बताइए? हड़प्पा के किस स्थल पर इसकी खोज हुई थी? वो सॉरी, सिंधु घाटी के किस स्थल पर इसकी खोज हुई थी? हड़प्पा पर या धोलावीरा में कि मोहनजोदड़ो में कि लोथल में? बताइए मित्रों कहाँ हुई थी? तो जेड हाल की, जेड हार की जो खोज हुई थी या मनके से निर्मित हार की जो खोज हुई थी वह आपकी कहाँ हुई थी? लोथल में हुई थी। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा मित्रों वो आपका लोथल होगा। ठीक है मित्रों, फिर से एक बार कहना चाहेंगे मित्रों कि वीडियो को अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए मित्रों, ठीक है, और बीच में इसको छोड़कर मत जाइएगा मित्रों, क्योंकि जो आगे प्रश्नों का संकलन है इससे भी अधिक इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो बड़े रोचकता और उत्साह के साथ इसको देखने का प्रयास करिएगा मित्रों, ठीक है। एक बार जो है वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलते हैं आगे की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है मित्रों, सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त अधिकांश आभूषण किस सामग्री से बने हैं? अधिकांश आभूषण किस सामग्री से बने हैं? आपका ऑप्शन ए है पत्थर के मोती, ऑप्शन बी लकड़ी के मोती, ऑप्शन सी प्लास्टिक की मोती, ऑप्शन डी कांच की मोती। बताइए। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो पत्थर के मोती, अर्थात ऑप्शन ए आपका एकदम राइट होगा। सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त अधिकांश आभूषण पत्थर के मोती से बने हुए हैं। ठीक है मित्रों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है भैया सिंधु घाटी सभ्यता की कांस्य मूर्तियां किस तकनीकी से ढाली गई हैं? जो ढालने की तकनीक है मूर्तों, मूर्तियों की वह कैसी थी? ऑप्शन नंबर ए रेत के द्वारा ढलाई हुई है, भैया मोम निकालने की विधि द्वारा, मोम निकाल कर निकाल कर बनाने की विधि द्वारा ढलाई की गई है, या खंडों में ढलाई की गई है, ठीक है, और या आपका डी नंबर ऑप्शन है फाइबर में ढलाई की गई है। तो मित्रों जो इसका राइट ऑप्शन होगा वो मोम निकाल कर बनाने की विधि, ठीक है, मोम निकाल कर बनाने की विधि द्वारा ढलाई की गई है सिंधु घाटी सभ्यता में कांस्य मूर्तियों की, ठीक है। समझ में आई बात। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न कहता है सिंधु घाटी में प्राप्त वृषभ मोहर, वृषभ मोहर, सिंधु घाटी में प्राप्त जो वृषभ की मोहर है वो किससे बनी हुई है? ठीक है, वृषभ यानी बैल, इसी को क्या कहा जाता है? बैल। सिंधु घाटी से प्राप्त वृषभ मुहर या बैल की मुहर किससे बनी हुई है? ऑप्शन ए आपका है सिलखड़ी, ऑप्शन बी कांस, ऑप्शन सी पत्थर, ऑप्शन डी आपका है काष्ठ। ठीक है, तो जो इसका राइट ऑप्शन होगा वह क्या होगा मित्रों? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सिलखड़ी। ठीक है, राइट ऑप्शन क्या होगा? सिलखड़ी पत्थर से है। ठीक है, सिंधु घाटी से प्राप्त वृषभ मोहर किससे बनी हुआ है? तो सिलखड़ी पत्थर से, सिलखड़ी से है। ठीक है, अगला प्रश्न के क्रम में चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? प्रश्न नंबर 19 भैया कहता है प्रसिद्ध समकालीन या आधुनिक भारतीय मूर्ति शिल्प खड़ी हुई स्त्री किससे बनी है? ठीक है, प्रसिद्ध समकालीन, समकालीन या इसी को आधुनिक भारतीय, आधुनिक भी कहा जाता है, समकालीन को आधुनिक भी कहा जाता है। ये भारतीय मूर्ति शिल्प जो है खड़ी हुई स्त्री किससे बनी हुई है? पत्थर से, वो सॉरी मिट्टी से, कि पत्थर से, कि कांस्य से, कि ये काष्ठ से। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा मित्रों? तो इसका राइट आंसर होगा कांस्य। क्या होगा? कांस्य होगा। ठीक है, जो खड़ी हुई स्त्री है, आधुनिक भारतीय मूर्तिशिल्प खड़ी हुई स्त्री कांस्य से बनी हुई है।
ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, सिंधु घाटी से प्राप्त, सिंधु घाटी से प्राप्त अलंकृत मृदभांडों पर बने अलंकरण। जो सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त हुए हैं, क्या प्राप्त हुए हैं? अलंकृत मृदभांड, मिट्टी के बने, बने हुए बर्तन। मृदभांड का मतलब होता है मिट्टी के बने हुए बर्तन, अलंकृत, ठीक है, या अलंकरण किए हुए जो मृदभांड है, मिट्टी के बने हुए बर्तन हैं, ठीक है, उनमें अलंकरण किन आकारों से बने हैं, जो अलंकरण है वो किन आकारों में बने हैं, उनका आकार कैसा है उन, उन अलंकरणों का, ठीक है, अमूर्त है कि ज्यामितीय है कि प्राकृतिक है या अर्ध अमूर्त है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा मित्रों वो होगा बी, यानी ज्यामितीय आकार की आकृतियां बनी हुई है। ठीक है मित्रों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों, अगला प्रश्न कहता है सिंधु घाटी सभ्यता किस काल से संबंधित है? ऑप्शन ए प्रागैतिहासिक काल, ऑप्शन बी ऐतिहासिक काल, ऑप्शन सी आदि ऐतिहासिक काल, ऑप्शन डी इसी को आदि या आदि भी कहा जाता है, ऑप्शन डी आधुनिक काल। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता की किस काल से संबंधित है? तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह क्या होगा मित्रों, इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा आदि ऐतिहासिक काल, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट होगा। सिंधु घाटी सभ्यता आदि या आदि ऐतिहासिक काल से संबंधित है। ठीक है मित्रों, और प्राग ऐतिहासिक का मतलब होता है प्राग ऐतिहासिक यानी इतिहास से पहले का जिसका कोई लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होता उसे प्रागैतिहासिक, जिस काल का कोई लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होता उसे प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। मित्रों इसके जो पहले हमने दो वीडियो बनाए हैं वो प्रागैतिहासिक काल पर ही हैं, और हम उन वीडियोस को जो है उन वीडियो के लिंक हम आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप चाहें तो उनको भी देख सकते हैं। ठीक है मित्रों, चलते हैं आगे की ओर अगले प्रश्न में। तो इसका जो राइट ऑप्शन है भैया सिंधु घाटी सभ्यता किस काल से निर्मित है, किस काल से संबंधित है, तो वो है भैया आदि ऐतिहासिक काल। ठीक है, आदि ऐतिहासिक काल यानी ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट होगा, आप कंफ्यूज मत होइएगा, प्रागैतिहासिक काल इसका आंसर नहीं होगा। ठीक है, इसका आंसर होगा आदि ऐतिहासिक काल। ठीक है मित्रों, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों, क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है यूनिकॉर्न छवि हमें कहाँ मिलती है? यूनिकॉर्न छवि हमें कहाँ मिलती है? ऑप्शन ए सिंधु घाटी की मोहरों में, ऑप्शन बी सिंधु घाटी की मूर्तियों में, ऑप्शन सी आपका सिंधु घाटी के मृदभांड में, कि ऑप्शन डी सिंधु घाटी की चित्रकला में। ठीक है, तो यूनिकॉर्न भैया क्या है? यूनिकॉर्न एक सींग वाला जानवर होता है। क्या होता है? यूनिकॉर्न सफेद रंग का एक सींग वाला जानवर होता है और यह कहाँ देखी गई है? सिंधु घाटी की मोहरों पर। ठीक है, कहाँ पर देखी गई है? सिंधु घाटी की मोहरों पर देखी गई है। यूनिकॉर्न छवि हमें कहाँ मिलती है? सिंधु घाटी की मोहरों पर, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम राइट होगा। ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा मित्रों। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न आपका है हड़प्पा संस्कृति संदर्भ में रॉक कट आर्किटेक्चर, हड़प्पा संस्कृति संदर्भ में रॉक कट आर्किटेक्चर किस जगह पर पाया गया है? रॉक कट आर्किटेक्चर को हिंदी में कहा जाता है चट्टानों को काट करके क्या बनाना, स्थापना करना। चट्टानों को काट कर क्या करना, स्थापना करना मित्रों। ठीक है, चट्टानों को काट कर स्थापना करना, नोट कर लीजिए, चट्टानों को काट कर स्थापना, ठीक है मित्रों, चट्टानों को काट करके स्थापना करना, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है? रॉक कट आर्किटेक्चर कहा जाता है, ठीक है। प्रश्न क्या कह रहा है? हड़प्पा संस्कृति संदर्भ में रॉक कट आर्किटेक्चर किस जगह में पाया गया है? Option A Lothal, option B आपका माउंट मोगरी, ऑप्शन सी है, सॉरी ऑप्शन बी है माउंट गोमरी, ऑप्शन सी है धौलावीरा, ऑप्शन डी है कालीबंगा, ठीक है मित्रों। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा धौलावीरा। क्या होगा? धौलावीरा। धौलावीरा में का क्या पाया गया है? रॉक कट आर्किटेक्चर पाया गया है, ठीक है। चलते हैं अगले अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? सिंधु घाटी सभ्यता के किस साक्ष्य के कारण इसे पूर्व, ध्यान दीजिएगा, पूर्व आर्य सभ्यता के रूप में जाना जाता है, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता के किस साक्ष्य के कारण, यानी सिंधु घाटी सभ्यता में ऐसा कौन सा साक्ष्य मिला है जिसे इसे, जिसके कारण इसे पूर्व आर्य सभ्यता यानी आर्यों की सभ्यता के पूर्व की सभ्यता के रूप में जाना जाता है, ठीक है मित्रों, समझ में आई बात? प्रश्न क्या कह रहा है? इसका राइट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन ए कह रहा है कांस्य और लेख मिला, ऑप्शन बी मूर्तिकला और गहने जिसके कारण सिंधु सभ्यता को आर्यों के पूर्व की सभ्यता कही जाती है, ऑप्शन सी स्क्रिप्ट और तांबा, ऑप्शन डी स्नान और घर। तो भैया जो इसका राइट ऑप्शन होगा वह होगा स्क्रिप्ट और तांबा, ठीक है। स्क्रिप्ट और तांबा मिलने के कारण इसे आर्यों के पूर्व की सभ्यता मानी जाती है, किसे? सिंधु घाटी सभ्यता को, ठीक है मित्रों। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है? डोमाबाद किस नदी के तट पर स्थित है? डोमाबाद किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए भोगवा नदी, ऑप्शन नंबर बी मंदार नदी, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है गोदावरी नदी और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है रंगोई नदी, ठीक है। तो डोमाबाद कहाँ पर मिला है? तो डोमाबाद जो है गोदावरी नदी, गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है, जो कहता है मित्रों, सिंधु घाटी में पाई गई मोहरों में प्रायः कौन सा रूपांकन द्रष्टव्य होता है? सिंधु घाटी में पाई गई मोहरों में प्रायः कौन सा रूपांकन द्रष्टव्य होता है? वृषभ या बैल का, मृग का, मगरमच्छ का या हाथी का? तो इसका राइट ऑप्शन आप समझ गए होंगे मित्रों। राइट ऑप्शन इसका होगा, क्या होगा? वृषभ या बैल, यानी ए, ठीक है, क्या होगा? ए होगा, ठीक है मित्रों, राइट ऑप्शन इसका ए होगा। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है? मोहरों के विशाल, ओ सॉरी, अगला प्रश्न कहता है मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार की क्रमशः लंबाई, चौड़ाई और गहराई के सही आयामों की पहचान करना है। मित्रों क्या करना है? लंबाई, चौड़ाई तथा गहराई के सही आयामों की पहचान करना है कि कहाँ के मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार जो हमें प्राप्त हुआ है मोहनजोदड़ो से, उसकी लंबाई, चौड़ाई और गहराई के सही आयामों की पहचान करना है कि कितनी लंबाई है, कितनी चौड़ाई है तथा कितनी गहराई है। ऑप्शन ए कह रहा है ग्यारह सौ दस गुणे ग्यारह सौ दस मीटर गुणे छः सौ नब्बे मीटर दो सौ चालीस मीटर लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई दिया हुआ है, यानी गहराई दिया हुआ है, लंबाई, चौड़ाई और गहराई, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? तो इसका राइट ऑप्शन होगा भैया ग्यारह सौ सत्तर मीटर लंबाई गुणे चौड़ाई छः सौ नब्बे मीटर और यहाँ पर दो सौ पचास, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे 1170 होना चाहिए, ठीक है, 1170 होना चाहिए, 1170 मीटर लंबाई, 690 मीटर चौड़ाई और 240 मीटर गहराई, यानी ऑप्शन ए आपका क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। 1170 लंबाई और 690 मीटर आपका क्या होगा, चौड़ाई, 240 मीटर क्या होगा, गहराई, ठीक है। नोट डाउन कर लीजिएगा, लंबाई, चौड़ाई तथा लंबाई, चौड़ाई और गहराई, ठीक है। ग्यारह सत्तर मीटर लंबाई, छह सौ नब्बे मीटर चौड़ाई, दो सौ चालीस मीटर इसकी गहराई है, ठीक है। यानी ऑप्शन ए आपका एकदम राइट होगा। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से किस अवधि में सिंधु घाटी सभ्यता अस्तित्व में थी? ठीक है, निम्नलिखित में से किस अवधि में सिंधु घाटी सभ्यता अस्तित्व में थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। एक हज़ार बीसी से पंद्रह सौ बीसी, यानी एक हज़ार ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व। ऑप्शन बी सत्ताईस सौ बीसी से, या बिफोर क्राइस्ट बी से कहा जाता है, सत्ताईस सौ बीसी से सत्रह सौ बीसी, ठीक है। ऑप्शन सी पच्चीस हज़ार यानी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड बीसी से फिफ्टीन थाउजेंड बीसी, यानी पच्चीस हज़ार ईसा पूर्व से पंद्रह हज़ार ईसा पूर्व। ऑप्शन डी पैंतीस हज़ार ईसा पूर्व से पच्चीस हज़ार ईसा पूर्व। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा मित्रों वो क्या होगा? इसका राइट ऑप्शन होगा सत्ताईस सौ बीसी से सत्रह सौ बीसी, सत्ताईस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ ईसा पूर्व के समय को क्या कहा जाता है? सिंधु घाटी सभ्यता का काल कहा जाता है, या उसी समय जो है सिंधु घाटी सभ्यता अस्तित्व में थी। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा है, पुरातात्विक स्थल धौलावीरा कहाँ स्थित है? पुरातात्विक स्थल धौलावीरा कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर डी गुजरात में। मित्रों ठीक है, बताइए पुरातात्विक स्थल धौलावीरा कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह होगा गुजरात। धौलावीरा कहाँ पर है? गुजरात के कच्छ के रण में। कहाँ पर? गुजरात के कच्छ के रण में है मित्रों, नोट कर लीजिए, कच्छ के रण में, ठीक है, गुजरात के कच्छ के रण में स्थित है धौलावीरा, ठीक है। और इसका उत्खनन कार्य जो हुआ था मित्रों वह 1922 ईस्वी में हुआ था। कहाँ हुआ था? 1922 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। इसका उत्खनन जो है आर एस बिष्ट के संरक्षण में करवाया गया था, ठीक है। मित्रों धौलावीरा की सबसे महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि यहाँ पर जो है सात मीटर गहरा, सात मीटर गहरा और उन्यासी मीटर लंबा, सेवेंटी नाइन मीटर क्या है लंबा, ठीक है, सेवेंटी नाइन मीटर लंबा क्या पाया गया है? शैलकृत जलकुंड का पता लगाया गया है, यह चला है, ठीक है। क्या चला है? शैलकृत जलकुंड का पता चला है। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है धौलावीरा की, ठीक है। कितने मीटर? सात मीटर गहरा तथा उन्यासी मीटर लंबा, सेवेंटी नाइन मीटर लंबा जो है ये क्या पाया गया है? शैलकृत जलकुंड का पता चला है, ठीक है मित्रों। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न है, लोथल किस रूप में प्रसिद्ध है? लोथल किस रूप में प्रसिद्ध है? क्वेश्चन नंबर तीस है आपका, लोथल किस रूप में प्रसिद्ध है? देखिए आपका ऑप्शन जो है फर्स्ट प्राक मौर्य स्थल, option B Akkadian city of traders, option C Harappa बंदरगाह, ऑप्शन डी बौद्ध स्तूप। इसका जो राइट ऑप्शन होगा भैया वो होगा हड़प्पा बंदरगाह, ठीक है मित्रों। क्या होगा इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह हड़प्पा बंदरगाह होगा, ठीक है। लोथल किस रूप में प्रसिद्ध है? लोथल जो है हड़प्पा बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध है, ठीक है मित्रों। और इसकी खोज किसने किया था? तो इसकी खोज उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में एस आर राव ने किया था। किसने किया? उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। किसके द्वारा की गई थी? S R Rao, S R Rao, ठीक है मित्रों। इसने की उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में एस आर राव ने की थी, ठीक है। और रंगनाथ राव के नेतृत्व में उन्नीस सौ सत्तावन से अट्ठावन में किसके नेतृत्व में? रंगनाथ, रंगनाथ राव के नेतृत्व में खुदाई करवाई गई थी। कब से कब करवाई गई थी? उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में करवाई गई थी। कब करवाई गई थी मित्रों? उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में रंगनाथ राव, रंगनाथ राव के नेतृत्व में खुदाई करवाई गई थी। और खोज किसने की थी? एस आर राव ने उन्नीस सौ चौवन में की थी, हड़प्पा उसकी सॉरी लोथल की, ठीक है। किसकी? लोथल की। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न है मित्रों, लोथल तथा कालीबंगा दोनों क्या है? देखते हैं क्या है। गुजरात में स्थित है, प्राक मौर्यकालीन स्थल है, प्रसिद्ध प्राचीन पोर्ट है या हड़प्पा कालीन स्थल है। तो मित्रों इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, हड़प्पा कालीन स्थल है। क्या है? हड़प्पा कालीन स्थल है लोथल तथा कालीबंगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का आदि ऐतिहासिक स्थान नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का आदि ऐतिहासिक स्थान नहीं है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा Mohenjodaro Lothal, option number C Singhanpur, option number D Harappa, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको बताया था, जब आपका पहला चैप्टर चल रहा था, ठीक है, तब हमने आपको बताया था प्राग ऐतिहासिक कालीन चित्रकला के बारे में, और प्राग ऐतिहासिक कालीन चित्रकला में आपको सिंहनपुर के बारे में बताया गया था, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो सिंहनपुर होगा। क्या होगा? सिंहनपुर होगा, ठीक है, क्योंकि ये आदि ऐतिहासिक नहीं प्राग ऐतिहासिक स्थान है। क्या है? प्राग ऐतिहासिक, यानी इतिहास के पूर्व का प्राग ऐतिहासिक, ठीक है, प्राग ऐतिहासिक, सॉरी मित्रों, इसका ऑप्शन जो है सी राइट होगा। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है भारत में वर्तमान में खोजा गया हड़प्पा कालीन सबसे विशालतम नगर कौन सा है? फर्स्ट नंबर ऑप्शन क्या कह रहा है इसका? फर्स्ट नंबर ऑप्शन कह रहा है गुजरात, एक मिनट मित्रों, Gujarat, second number Rakhigarhi Haryana, third number Ahmedabad, fourth number Rajasthan. Bharat में वर्तमान में खोजा गया हड़प्पा कालीन सबसे विशालतम नगर कौन सा है? तो मित्रों वह है राखीगढ़ी हरियाणा, ठीक है। भारत में जो है वर्तमान में राखीगढ़ी हरियाणा की खोज की गई है, जो सबसे विशालतम नगर है। कब का? हड़प्पा कालीन, ठीक है, हड़प्पा कालीन सबसे विशालतम नगर है। इसकी खोज कब हुई है? वर्तमान में ही हुई है, ठीक है मित्रों। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों? सैंधव सभ्यता से प्राप्त पात्रों पर चित्रकारी किस रंग से की गई है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सिंधुकालीन सभ्यता से प्राप्त जो हमें पात्र मिले हैं उनकी चित्रकारी किस रंग से हुई है? ऑप्शन नंबर ए नीला, ऑप्शन नंबर बी पीला, ऑप्शन नंबर सी काला और ऑप्शन नंबर डी आपका हरा रंग, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह होगा काले रंग से, ठीक है। किस रंग से? काले रंग से, यानी ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट होगा। चलते हैं अगले प्रश्न के क्रम में। अगला प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, बनवाली हरियाणा, बनवाली हरियाणा के हिसार जिले में, बनवाली हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है, ठीक है। बनवाली कहाँ स्थित है? हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। इस पुरातात्विक स्थल की खोज किसके द्वारा की गई मित्रों? ठीक है, देखिए option number A R S Bisht ने, option number B A Ghosh ने या अमलानंद घोष इसी को कहा जाएगा, option number C S R Rao ने, ऑप्शन नंबर डी रंगनाथ राव ने, ठीक है। तो बन, बनवाली हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है और इस पुरातात्विक स्थल की खोज भैया उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में किसके द्वारा की गई थी? तो आर एस बिष्ट के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? आर एस बिष्ट द्वारा की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में की गई थी मित्रों, नोट डाउन कर लीजिएगा। किसके द्वारा? आर एस बिष्ट द्वारा उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में की गई थी बनवाली नामक पुरातात्विक स्थल की। चलते हैं आज के लास्ट प्रश्न की तरफ मित्रों। छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, यदि हमारे द्वारा बताई गई चीज़ें आप सभी मित्रों को अच्छी लगी हों तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करिएगा, ठीक है मित्रों। सिंधु घाटी कला में कौन सा पेड़ अत्यधिक द्रष्टव्य होता है? ऑप्शन ए अनार का पेड़, ऑप्शन बी आम का पेड़, ऑप्शन सी बरगद का पेड़, ऑप्शन नंबर डी केले का पेड़। बहुत ही अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। सिंधु घाटी कला में कौन सा, सिंधु घाटी कला में कौन सा पेड़ अत्यधिक द्रष्टव्य दिखाई देता है? ठीक है भैया, अनार का पेड़ दिखाई देता है, आम का कि बरगद का कि केले का? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है बरगद का पेड़। सिंधु घाटी कला में सर्वाधिक जो है क्या दिखाई देता है? बरगद का पेड़ ही दिखाई देता है, ठीक है मित्रों। यहीं से आज की क्लास हमारी समाप्त होती है। यदि आज की क्लास अच्छी लगी हो और यदि आप चाहते हैं कि हम आपके लिए इसी प्रकार के महत्वपूर्ण प्रश्नों के संकलन के साथ उपस्थित हों तो वीडियो को लाइक करिए तथा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और इसी आशा के साथ हम विदा लेते हैं। धन्यवाद, फिर मिलते हैं।